नमस्कार साथियों, अभी जो है क्लास 11th में यूनिट 4 चल रही है, रासायनिक आबंधन और आणविक संरचना। इस यूनिट का ये 7वां लेक्चर है। इससे पहले 6 लेक्चर बन चुके हैं। आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर सारा वीडियो सिस्टमेटिक देख सकते हो, वहाँ पर सर्च कर सकते हो class 11th unit 4, आपको यूनिट 4 मिल जाएगी। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में, DipoleMoment के बारे में। तो द्विध्रुव आघूर्ण या DipoleMoment के बारे में डिस्कस करें इससे पहले थोड़ा हम ये समझ लेते हैं कि कोई भी अणु जो होता है वो किससे मिलकर बना होता है? परमाणु से। जैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर क्या बना है? ये H2। ये इनको क्या कहते हैं भैया? परमाणु। क्या कहते हैं? परमाणु। अकेला है ये परमाणु, ये परमाणु, और ये क्या बन गया? अणु बन गया है। इसको कह रहे हैं अपन मॉलिक्यूल से कह रहे हैं। अब मॉलिक्यूल अलग अलग प्रकार के भी हो सकते हैं। एक तो ये समान प्रकार के परमाणु से मिलकर अणु बना है, और एक अलग अलग प्रकार के परमाणु भी हो सकते हैं। जैसे ये लिख रहा हूँ मैं हाइड्रोजन प्लस फ्लोरीन, ये बन गया HF। ठीक है, तो ये जो है ये क्या है? असमान परमाणु से मिलकर बना अणु है। ठीक है, ये परमाणु, ये परमाणु, और ये आपको मिल गया मॉलिक्यूल। अब ये मॉलिक्यूल अलग अलग प्रकार के, ये क्या है? इसको कहूँगा मैं विषम परमाणुवीय अणु। क्या कहूँगा? विषम परमाणुवीय, विषम परमाणुवीय अणु, विषम परमाणुवीय अणु। और ये जो है ये वाला क्या है? सम परमाणुवीय, दोनों परमाणु समान है, तो इसको क्या कहूँगा? सम परमाणुवीय अणु, सम परमाणुवीय अणु। अब क्या होता है, DipoleMoment की या द्विध्रुव आघूर्ण की तब बात करेंगे जब DipoleMoment तभी होगा जब क्या हो, अलग अलग प्रकार के एटम से मिलकर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हो रहा हो, तो उसके जो बंध का क्या देखा जाएगा? द्विध्रुव आघूर्ण देखा जाएगा। क्या देखा जाएगा? DipoleMoment देखा जाएगा। अगर यहाँ पर ऐसी इसकी बात करें इसमें, तो इन दोनों एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कोई डिफरेंस नहीं है, है ना। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब विद्युत ऋणात्मकता में अंतर नहीं है, अंतर नहीं है। और यदि विद्युत ऋणात्मकता में अंतर नहीं है तो उस कंडीशन में हम ये कहेंगे कि द्विध्रुव आघूर्ण DipoleMoment वो क्या होगा? शून्य होगा। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा? शून्य होगा। लेकिन यदि मैं बात करूं कि इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस है, यहाँ पे हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अलग होगी और फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अलग होगी, तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब विद्युत ऋणात्मकता में अंतर है, तो उस कंडीशन में द्विध्रुव आघूर्ण द्विध्रुव आघूर्ण मैं कहूंगा कि यहां पर शून्य नहीं होगा। क्या नहीं होगा? शून्य नहीं होगा, ठीक है। तो उस कंडीशन में अगर अलग अलग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है दोनों की, तो जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है उसके ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज आएगा और जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है उसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। क्या आ जाएगा? पार्शियली पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो अपन जब भी द्विध्रुव आघूर्ण की बात करते हैं तो द्विध्रुव आघूर्ण के लिए जो चिन्ह लगाया जाता है, ऐसे एरो का चिन्ह लगता है, एरो का चिन्ह ऐसे लगता है। और एरो का चिन्ह किधर से किधर की ओर होता है? धन परमाणु से ऋण परमाणु की ओर होता है। धन परमाणु से ऋण परमाणु की, पॉजिटिव एटम से नेगेटिव एटम की तरफ होता है, मतलब, और इस तरह से होता है। इसका मतलब ये भी समझ सकते हो कि ये पॉजिटिव है। तो इस तरह से द्विध्रुव आघूर्ण का क्या होता है? चिन्ह होता है। इस चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। अब बात करें कि द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, तो द्विध्रुव आघूर्ण को भैया रिप्रेजेंट करते हैं अपन म्यू से। किससे रिप्रेजेंट करेंगे? म्यू से। और म्यू बराबर क्या होता है? E into D. Mu बराबर क्या होता है? E into D. अगर मैं मान के चलें कि ये लिया आप लोगों ने HCl, क्या लिया यहाँ पर? HCl। तो HCl में ये जो E क्या है, E किसी एक एटम पर क्या है? आवेश, चार्जेस, कितना चार्जेस है इसके ऊपर, किसी एक एटम, किसी एनी वन एटम, या तो फिर इसका मानेंगे या फिर इसका मानेंगे, तो किसी एनी वन एटम का क्या मानेंगे? चार्जेस, मतलब आवेश। E क्या है यहाँ पर? आवेश होगा, E आवेश। और D क्या है? अंतर्नाभिकीय दूरी। D क्या है? इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, अंतर्नाभिकीय दूरी, या इसको इंग्लिश में कहेंगे तो इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस, ठीक है, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस कहेंगे। तो ये दोनों का जो म्यू बराबर ई, ई मतलब आवेश, किसी की एक के ऊपर आवेश, और डी, इन दोनों की मध्य की दूरी का गुणनफल क्या कहलाता है? द्विध्रुव आघूर्ण। समझ में आ गया? तो ये द्विध्रुव आघूर्ण, इन दोनों का जो द्विध्रुव आघूर्ण म्यू है ना, दोनों आवेश, आवेश किसी एक एटम का आवेश और क्या कहेंगे दोनों के मध्य की दूरी, मतलब इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस को क्या कह रहे हैं अपन? द्विध्रुव आघूर्ण कह रहे हैं। अब देखो डेफिनेशन पढ़ते हैं कि किसी बंध का द्विध्रुव आघूर्ण, किसी बंध का द्विध्रुव आघूर्ण विद्युत आवेश का मान तथा बंध लंबाई के, विद्युत आवेश का मान तथा बंध लंबाई, बंध लंबाई जितना ज्यादा होगी उतना द्विध्रुव आघूर्ण बढ़ जाएगा अगर ऐसा सोचे तो। तो विद्युत आवेश का मान तथा बंध लंबाई के गुणनफल के बराबर होता है। म्यू बराबर E into D. द्विध्रुव आघूर्ण की डेफिनेशन समझ में आई? किसी बंध का द्विध्रुव आघूर्ण, किसी बंध का द्विध्रुव आघूर्ण विद्युत आवेश किसी एक पर एक एटम का है ना, विद्युत आवेश का मान तथा बंध लंबाई का गुणनफल के बराबर होता है। यदि E बराबर आवेश को ESU तथा D बराबर बंध लंबाई को सेंटीमीटर में रखें तो म्यू की इकाई हो जाएगी ESU centimetre. ठीक है, आवेश के लिए क्या माना आपने? ESU। यदि E बराबर आवेश को ESU तथा D बंध लंबाई को सेंटीमीटर में रखें तो म्यू की इकाई क्या मिलेगी अपने को? ESU centimetre होती है। 10⁻¹⁸ ESU centimetre को 1 डिबाई कहते हैं। यहाँ याद रखना, 10⁻¹⁸ ESU centimetre को 1 डिबाई कहते हैं। अतः द्विध्रुव आघूर्ण की CGS इकाई क्या हो जाएगी? डिबाई। तो कई क्वेश्चन में पूछा जाता है कंपटीशन एग्जाम में कि द्विध्रुव आघूर्ण की इकाई क्या होती है, तो क्या होती है? डिबाई होती है। और डिबाई किसके बराबर होता है? इसके बराबर होता है। अब द्विध्रुव आघूर्ण क्या है? एक वेक्टर राशि है। कैसी राशि? वेक्टर, सदिश राशि है। द्विध्रुव आघूर्ण एक वेक्टर राशि है जिसे द्विध्रुव के ऋणात्मक सिरे की ओर निर्देशित करने वाले तीर द्वारा दर्शाया जाता है। किधर की ओर दर्शाया जाएगा? ये जो दर्शा रहा है ऋणात्मक सिरे की ओर, तीर को किधर की ओर दर्शा रहा है? ऋणात्मक सिरा है कि इस साइड में कौन सा सिरा आ रहा है? ऋणात्मक सिरा है, ये इंडिकेट कर रहा है। ये मतलब इसका जो चिन्ह है द्विध्रुव आघूर्ण का, ये चिन्ह है, ये संकेत है। किसका है? द्विध्रुव आघूर्ण का ये संकेत है। और किधर से किधर की ओर रहता है ये तीर का चिन्ह? लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ। लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव मतलब कम ऋण विद्युतीय परमाणु से अधिक ऋण विद्युतीय परमाणु की तरफ ये एरो का चिन्ह रहता है। और यहाँ पर क्या है, ये एक तरह से प्लस, इस टाइप से ये प्लस समझ लो, इस प्लस सिरे से ऋण सिरे की ओर ये इंडिकेट होता है द्विध्रुव आघूर्ण का ये चिन्ह। यहां तक समझ में आया? द्विध्रुव आघूर्ण क्या है? एक वेक्टर राशि है, एक सदिश राशि है। अब यहाँ पर अपन थोड़े एग्जाम्पल समझेंगे तो आपको और बेटर तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पर अपनों ने सिंपल द्विपरमाणु अणु की बात करी। द्विपरमाणु अणु में अगर दोनों परमाणु अगर समान है, दोनों परमाणु अगर समान है, जैसे यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो है ये दोनों परमाणु क्या है? समान है। उस कंडीशन में आप म्यू की वैल्यू क्या लिखोगे? जीरो लिखोगे। कोई भी दो एटम जो है, दोनों एटम समान है और उससे मिलकर जो भी मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हो रहा, उस कंडीशन में म्यू की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी? जीरो आएगी। क्यों जीरो आएगी? क्योंकि भैया यहाँ पर किधर से किधर की ओर कोई इंडिकेशन ही नहीं है, तो उस कंडीशन में अपना क्या बताना पड़ेगा? जीरो। क्योंकि द्विध्रुव आघूर्ण है ही नहीं। द्विध्रुव आघूर्ण के लिए क्या है? वेक्टर राशि है, और वेक्टर राशि सदिश राशि है, मतलब इसमें किधर से किधर की ओर इंडिकेट करना आपको ऋणात्मक सिरे की ओर। तो यहाँ से ये पॉजिटिव सिरा हो गया, ये ऋणात्मक सिरा है, तो यहाँ पर कहाँ पे ऋणात्मक पॉजिटिव कोई सिरा ही नहीं है, दोनों तरफ सेम एटम है, तो इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण म्यू का मान क्या आएगा इसमें? जीरो आएगा इस कंडीशन में। समझ में आया? अब देखो आगे बात करते हैं, यदि अलग अलग प्रकार के एटम है, इनकी विद्युत ऋणात्मकता में अंतर है, तब अपन किसकी बात कर रहे हैं? द्विध्रुव आघूर्ण की बात कर रहे हैं। और द्विध्रुव आघूर्ण जो है किधर से किधर की ओर, ये जो एरो को किधर से किधर की ओर इंडिकेट करेंगे? इधर धन सिरे से ऋण सिरे की ओर इंडिकेट करेंगे। ठीक है, द्विध्रुव आघूर्णों को इस तरीके से इंडिकेट करेंगे। तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण कुछ न कुछ होगा, HCl का, HF का, HBr का, HI का, जो भी विषम परमाणविक अणु होते हैं उनकी ऋण विद्युतता में अंतर है, तो उनका डेफिनेटली है कि उनका द्विध्रुव आघूर्ण कुछ न कुछ तो होगा ही होगा।
तो ये समझ में आ गई होगी आपको बात, मिटा देता हूं इसको, आगे बढ़े। अब बात करते हैं बहुपरमाण्विक अणु, पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल, बहुपरमाण्विक अणु के बारे में बात करते हैं। अपनों ने बात कर ली अभी कि जो द्विपरमाण्विक अणु है उसमें समपरमाण्विक अणु और विषम परमाण्विक अणु दोनों की अपनों ने बात कर ली। अब बात करते हैं बहुपरमाण्विक अणु। बहुपरमाण्विक अणु में जैसे ये ले ले अपन CO2 ले ले एग्जाम्पल के तौर पर, BF3 ले ले, CO2 ले लें, BF3 ले लें। तो इनमें देखो यहाँ C, यहाँ डबल बॉन्ड O और यहाँ पर डबल बॉन्ड O, CO2, ठीक है, ये होगा। अब इसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा कि इधर से इधर की ओर, क्योंकि ये इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा है तो इधर से इधर की ओर इंडिकेट होगा, इधर से इधर की ओर होगा, तो ये और इसके कारण इनका परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। क्या मिलेगा आपको, द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, परिणामी शून्य, द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि ये द्विध्रुव आघूर्ण इसका और इसके कारण ये क्या हो जाएगा, एक दूसरे को क्या कर लेंगे, कैंसिल कर देंगे, ठीक है। अब देखते हैं BF3 में, तो ये लिया B ने B और ये F, ये F और ये F। ये एटम क्या है, सिमेट्रिकल एटम है, और सिमेट्रिकल कंडीशन में क्या होगा, द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, शून्य होगा। सिमेट्रिकल एटम की कंडीशन में द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, शून्य होगा। देखिए यहाँ पे ये द्विध्रुव आघूर्ण इसका भी क्या होगा, म्यू की वैल्यू क्या आएगी, BF3 की भी क्या आएगी, ठीक है। अब ये CO2 के जैसे किसकी अपन BCl2 की, तो BCl2 का भी क्या होगा, द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, म्यू बराबर क्या होगा, शून्य होगा। इसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, शून्य होगा। लेकिन यदि अपन बात करें कि H2O, ये H2O, ठीक है, H2O में क्या होगा कि इसमें लोन पेयर आ जाएंगे, क्या आ जाएंगे, लोन पेयर। तो जब भी कोई लोन पेयर होता है तो जैसे ये एटम है और इसका लोन पेयर है तो इसके द्विध्रुव आघूर्णों को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, इस तरीके से आप रिप्रेजेंट करोगे। तो देखो इसका द्विध्रुव आघूर्ण इसमें किधर से किधर की ओर, ये इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, तो यहाँ पर आप ऐसे बताओगे इस तरीके से, यहाँ पे आप ऐसे बताओगे, और ये जो है ये क्या होगा, इसका कैसे होगा, इधर चला जाएगा और इधर ये जाएगा, तो ये DipoleMoment जो है इधर की तरफ और ये इधर की तरफ, कैंसिल बिल्कुल कुछ हो नहीं रहा है। तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण H2O के मॉलिक्यूल का द्विध्रुव आघूर्ण कुछ न कुछ होगा, क्या होगा, कुछ न कुछ द्विध्रुव आघूर्ण होगा। तो H2O का जो द्विध्रुव आघूर्ण होता है 1.84 debye होता है द्विध्रुव आघूर्ण। तो इसका जो द्विध्रुव आघूर्ण म्यू not zero होगा, H2O का द्विध्रुव आघूर्ण कुछ न कुछ तो होगा ही होगा, ठीक है।
तो जल में क्या है, दो ध्रुवीय बंध हैं, एक तो ये वाला और एक ये वाला। इसमें जल के मॉलिक्यूल में क्या है, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर भी रहते हैं। तो लोन पेयर के लिए मैंने बताया कि आपको कैसे बताना, इस तरीके से बताना। तो यहाँ पे द्विध्रुव आघूर्ण, परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण एक दूसरे को क्या है, खत्म नहीं कर रहा है। तो इस कंडीशन में इसका जो है द्विध्रुव आघूर्ण आपको कुछ न कुछ तो मिलेगा ही मिलेगा। तो कुल मिला के CO2 का द्विध्रुव आघूर्ण शून्य है, BeCl2 का शून्य है, BF3 का भी क्या होता है, शून्य होता है। ऐसे अगर NH3 का देखेंगे, किसका देखें, NH3 का, ये NH3 का, तो ये H, ये H और ये H, ये NH3 का। तो इसमें कैसे बताएंगे, इसमें किधर से किधर की ओर, ये ऐसे होगा, मतलब किधर से, धन सिरे से ऋण सिरे की ओर, ये, और इसमें ये देखिए इस कारण। तो अब देखिए यहाँ पर इसका भी द्विध्रुव आघूर्ण खत्म तो नहीं हो रहा, तो इसके कारण जो है इसका भी द्विध्रुव आघूर्ण अमोनिया का कुछ न कुछ होगा। तो इसका जो अमोनिया का जो द्विध्रुव आघूर्ण होता है वो होता है म्यू बराबर 1.46 dBi होता है, समझना 1.46 dBi होता है। ये क्या है, असममित हो गया, ये असममित मॉलिक्यूल है, ये असममित, ये सममित है, इनको क्या है, सममित। तो जो भी सममित होते हैं, जो भी सममित होते हैं उनके द्विध्रुव आघूर्ण क्या होते हैं, शून्य होते हैं। और जो असममित हैं उनके द्विध्रुव आघूर्ण म्यू not zero होता है, म्यू इक्वल not zero होता है। मेरे हिसाब से यहाँ तक आपको ये चीज़ जो है समझ में आई होगी बहुत अच्छी तरह से। तो ये जो है आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपन आगे बात करें फिर। देखिए थोड़ा सा ये चीज़ और समझ लीजिए, आपको पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा। हम जो है अपन एक बार और पूरा इसको समझ लेते हैं। देखिए द्विध्रुव आघूर्ण, DipoleMoment, तो किसी बंध का द्विध्रुव आघूर्ण विद्युत आवेश का मान तथा बंध लंबाई के गुणनफल के बराबर होता है। विद्युत आवेश का मान की कब बात करेंगे, जब कोई अलग अलग प्रकार के ध्रुवीय बंध हो। और ध्रुवीय बंध की बात कब करेंगे, जिस बंध से जो एटम जुड़े हुए हैं दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस हो। जैसे कि मैं ये बात करूं कि ये ध्रुवीय बंध है, ये ध्रुवीय बंध है, ध्रुवीय बंध है, ध्रुवीय बंध है, समझ में आ रहा ना। लेकिन अगर ये बात करूं तो ये वाला जो है हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में ये क्या है, अध्रुवीय है, अध्रुवीय, नॉन पोलर, ठीक है, ये अध्रुवीय है। और जब अलग अलग हैं तो उस कंडीशन में अपन क्या बात करेंगे, ध्रुवीय बंध है। क्या है वो, ध्रुवीय बंध है। लेकिन जरूरी नहीं है कि जहां ध्रुवीय बंध हो उन मॉलिक्यूल्स में, उन बॉन्ड में भी अपन ये बात नहीं कर सकते कि वो 100% उसके अंदर द्विध्रुव आघूर्ण होगा।
वो बात बताई गई है। देखिए द्विध्रुव आघूर्ण, तो किसी बंध का द्विध्रुव आघूर्ण विद्युत आवेश का मान तथा बंध लंबाई के गुणनफल के बराबर होता है। तो द्विध्रुव आघूर्ण म्यू बराबर E into D, यदि E बराबर आवेश को ESU से, है ना, तथा D बराबर बंध लंबाई को सेंटीमीटर में रखें तो म्यू की इकाई ESU centimetre होती है। 10⁻¹⁸ ESU centimetre को एक डिबाई कहते हैं। अतः द्विध्रुव आघूर्ण की CGS इकाई डिबाई है। द्विध्रुव आघूर्ण क्या है? एक वेक्टर राशि है, मैं आपको बता चुका हूं क्या है, एक वेक्टर राशि है, सदिश राशि है। और ये किधर से किधर की ओर इंडिकेट करेंगे? पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर, पॉजिटिव से नेगेटिव सिरे की ओर, जिसे द्विध्रुव आघूर्ण के ऋणात्मक सिरे की ओर निर्देशित करने वाले तीर, ऋणात्मक सिरे की ओर निर्देशित करने वाले तीर के द्वारा दर्शाया जाता है, तीर के द्वारा दर्शाया जाता है। अब देखिए HCl में द्विध्रुव आघूर्ण को ऐसे दर्शा सकते हैं कि HCl में इस तरीके से ये द्विध्रुव आघूर्ण है, इसमें ये हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच की डिस्टेंस है, तो म्यू बराबर क्या होगा, किसी एक परमाणु पर उपस्थित आवेश और d, है ना, d मतलब दोनों के बीच की डिस्टेंस, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस d, है ना, या बंध लंबाई भी कह सकते हैं इसको, बॉन्ड लेंथ भी कह सकते हैं, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस मतलब वही बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड लेंथ। तो म्यू बराबर E into D क्या हो जाएगा, द्विध्रुव आघूर्ण हो जाएगा। देखिए बहुपरमाणविक अणु, अब बात करते हैं द्विपरमाणु अणु से हटके अब किसकी बात करें अपन, बहुपरमाणविक अणु। तो बहुपरमाणविक अणु में एक से अधिक ध्रुवीय बंध होते हैं, एक से अधिक क्या होते हैं, ध्रुवीय बंध हो सकते हैं। ये ध्रुवीय बंध है, ये ध्रुवीय बंध है, ये ध्रुवीय बंध है, ये ध्रुवीय बंध है। तो एक से अधिक ध्रुवीय बंध होते हैं। इसके बावजूद आवश्यक नहीं कि अणु ध्रुवीय ही हो, यह आवश्यक नहीं कि अणु ध्रुवीय ही हो। देखिए आप मेरे साथ यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा ये बात। यहाँ पर ये बंध क्या है, ध्रुवीय है, और ये बंध भी ध्रुवीय है, लेकिन यहाँ पर क्या बताया गया कि द्विध्रुव आघूर्ण इसका क्या है, शून्य है, लेकिन इसका द्विध्रुव आघूर्ण कुछ ना कुछ मिल रहा है आपको। तो यहाँ पर आपको ये शोर नहीं करना है कि बंध जो है ध्रुवीय है तो उसका द्विध्रुव आघूर्ण कुछ ना कुछ होगा, ये शोर नहीं होता है। देखिए बहुपरमाणविक अणु में एक से अधिक ध्रुवीय बंध होते हैं, एक से अधिक ध्रुवीय बंध होते हैं, इसके बावजूद आवश्यक नहीं कि अणु ध्रुवीय हो, अणु ध्रुवीय हो ये जरूरी नहीं है। तो अपने को यहाँ पर ये निकालना है कि कौन सा मॉलिक्यूल पोलर है, कौन सा नॉन पोलर है, कौन सा ध्रुवीय है, कौन सा अध्रुवीय है, ये पूछा जाता है एग्जाम में क्वेश्चन। इसका कारण बहुपरमाणुक अणु में विभिन्न बंधों के द्विध्रुव आघूर्ण के परिणामी मान क्या हो जाते हैं, शून्य होना है। अतः बहुपरमाणु अणुओं में द्विध्रुव बंधों की प्रकृति पर निर्भर करती है, बंधों की प्रकृति। अब देखिए इसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा, परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण शून्य हो जाएगा, बता दिया मैंने। इसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है, ऐसे ही शो करेंगे अपन। इसका क्या होगा, इसका परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण इधर से इधर की ओर बता इंडिकेट करेंगे एरो को, है ना, धन सिरे से ऋण सिरे की ओर ऐसे इस तरीके से। और इसमें मैंने बता दिया था आपको कि कोई लोन पेयर लगा हुआ तो उस कंडीशन में आपको द्विध्रुव आघूर्णों को ऐसे रिप्रेजेंट करना है। तो यहाँ पर इसको ऐसे, ठीक है, और इसको ऐसे, तो ये क्या ख़त्म कर रहे हैं एक दूसरे को, नहीं कर रहे, तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण का वैल्यू कुछ ना कुछ आएगी। यहाँ पर ये ख़त्म कर रहे हैं, देखिए ये इस तरीके से, यहाँ पर मैंने लगाया इस तरीके से ऋण सिरे की ओर, जिसकी विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा है उधर एरो का एरो होगा। ये नहीं, इसमें जो है इसमें अपन लगाएंगे ऐसे, ठीक है, तो समझ में आ रहा ना। तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, कुछ ना कुछ होगा। तो ये होता है द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में। तो अलग अलग एग्जाम्पल्स आते हैं अलग अलग, जैसे कि मैं ले लूँ यहाँ पर एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि ये ले लिया CH4, CH4, ठीक है, इसकी शेप जो है चतुष्फल की होती है, और इसका जो परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण होगा इसका क्या होगा, शून्य होगा। क्यों होगा शून्य, ये देखो एक दूसरे को ख़त्म करेंगे, ये शून्य होगा, द्विध्रुव आघूर्ण क्या हो जाएगा इसका, शून्य होगा। CH4 का द्विध्रुव आघूर्ण म्यू क्या होगा, शून्य होगा। तो यहाँ पर यह भी कहा जाता है कि जो मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल होते हैं उनका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, शून्य होगा, और जो अनसिमेट्रिकल है उनका द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, शून्य नहीं होगा, not zero होगा, म्यू इक्वल not zero होगा। तो ये जो आप थोड़ा अपनी बुक्स में देखिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा, मैंने आपको बेसिक जानकारी दे दी, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। ठीक है, आपको बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई। यहाँ पर आपको एक चीज़ स्टार्टिंग में ये ध्यान रखना कि जो भी समपरमाणुक अणु, द्विपरमाणुक अणु, चाहे आपको H2, Cl2, N2, O2, इन सभी का द्विध्रुव आघूर्ण क्या बताओगे, म्यू इक्वल क्या बताओगे, जीरो बताओगे। इस टाइप की मालिक्यूल के HCl है, HCl है, HBr है, HI है, ठीक है। जब इनकी विद्युत ऋणात्मकता में अंतर आ रहा तो उस कंडीशन में कुछ ना कुछ द्विध्रुव आघूर्ण हो गई होगा, यह मान लिया। लेकिन वापस आगे जो शर्त रखी अपनों ने कि जो बहुपरमाणुक अणु होते हैं उनमें परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, अगर सिमेट्रिकल कंडीशन है, ये वाली कंडीशन है, तो उस कंडीशन में जीरो भी हो सकता है। यहाँ भले ये ध्रुवीय बंध है, लेकिन ये ध्रुवीय बंध और इसके अपोजिट ये वाला ध्रुवीय बंध हो गया, तो इस कंडीशन में इसका म्यू का मान क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, इसका म्यू इक्वल क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। लेकिन इस कंडीशन में क्या है, इसका द्विध्रुव आघूर्ण क्या है, ये भले में सिमेट्रिकल हो लेकिन इसका द्विध्रुव आघूर्ण कुछ ना कुछ होगा, क्योंकि द्विध्रुव आघूर्ण क्या है, एक वेक्टर राशि है। यहाँ पे परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण खत्म नहीं हो रहा है, ठीक है, ये इस डायरेक्शन में जा रहा है और ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसका द्विध्रुव आघूर्ण आपको कुछ ना कुछ मिला, इसका शून्य है, इसका कुछ ना कुछ है।
तो आज के लेक्चर में हम इतनी ही बात करेंगे। आप इसको अच्छे से अपने कॉपी में उतार लीजिए। द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में आए तो आप ये लिख कर आ सकते हो और ऐसे आप एग्जाम्पल देख सकते हो कि किसका द्विध्रुव आघूर्ण 0 है, किसका 0 है, किसका 0 नहीं है। इस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और thank you so much for watching.